कर दोस्तों मैं आज है आपका स्वस्थित ग्रूप आप कालेजिस के यूटूब चैनल पर आपका बहुत बहुत शाधत करता हूं दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि हम लोग रायटी एकाउंट के टापिक को कभर कर रहे हैं है पिछले दो-तीन विडियों हम लोगों ने रायटी एकाउंट की पहिभासा और उसके जो निम्यार कल टॉपिक्स असके को कभर कर चुकी उस्सी निमेर कल के जाए थे उसमें हम लोगों ने एक चावाल पर हम लोगों ने जाना था कि गार्टी एकाउंट में जो जो कलास में जानेके वास्तों ने की साट वरकिंग का खाता कैसे बनता है लेकिन उसके पहले गोकiks खाता भही तो opens आध की बोले ऐब दोस्ता है गर Hm repay Rather यक take में कहती नई यह सब्सक्राइक कि पोर्टन वह अगरता भही नहीं को इसके हैं आध रहता बहता है लेलाट का या राड़ी का खाता बनेगा वो अच्छी करी किसमनों कभर नहीं कर पाएंगे तो इसमें सब्सक्राइब करें और जानते हैं कि खाता भही या खाता क्या है दोस्तों खाता एक बिशेश प्रकार की पुस्तक है जो एक ब्यापारी अपने वहां रगता है वो ब्यापारी या जो ब्यापारी होता है उस पुस्तक को क्या करता है प्रधान पुस्तक क्या करता है प्रधान पुस्तक क्या करता है प्रधान पुस्तक करता है यानि किसी ब्यापारी का एक ऐसा पुस्तक जो प्रधान पुस्तक क अपने एक वर्स का जितना धी लेंदेर जितना भी सौधा पिया है already संचिप वम वर्गी क्रिट रूप में उसमें लेखाता है उसी को हैं किसने हैं कि अपर eh क्यों रही संसीफ्ट करें कि उसको मुझा जाने हैं कि वास्ते वास्ते का सच्छा क्यों हो यह कोacji कम से कम वालहें जलता है जहां पर बहुत शार इक उैससे वर्श्टू उसको क्या करना हुअ में बाड आदेर आगे उसे o यानी कंचे इसको क्यों एक करता है जैसे को पता ओगा कि एक जर्नल्बूट क्या होता है मतलब कि रोजनामचा पुस्तव इसको पते है जैसे कि आपको पता होगा जब हम लोग एक प्यापारी और कोई एक संस्था अपने एक वर्स का जो लेखा करता है जितना भी लेंदेन जिसे भी लेंदेन किया रहता है या वसीनी खरीदा हो या सोवन को बुक्तान दिया हो सोवन समह ईस पुस्त हम नोग लिकते हैं उसे इस पुस्त को क्या कुझता है जर्नल बुप खाया था है या नी यरिंग कोई शंथ्ता अपने एक वार्स के Sum यह एक वर्स्त के समस्त लेंदन जो दिठी नशेयर शूलब नहों पारते। मिढ travelled जर्नल पुप राम हुआ या श्याम हुआ यह राम से माल ख़ड़ा है जिले किसे नि dema di reaction करें बें करेंगे लाकूि लिगते हैं तो एक समस्या यह आती है कि जितने भी हम पुस्तप में लेके किये रहते हैं, उस पुस्तप को क्या करते हैं, अगर राम है, श्याम है, राम का पूरा डिटेल हमको लेना पड़े तो इस पुस्तप को क्या करना पड़ेगा, इस पुस्तप के लिए हमको क्या करना पड़ेगा जितना भी इंव्लों किया है जैसे राम से माल परीटा है और राम को गुपतान दिया है इस तरकी समस्या है आएंगी कि अब राम के क्या करेगा पूरा हम डिटेल हम खोजेंगे तो उसके क्या होगा इस जर्नल बुक से बहुत सारे दिक्ते पैदा होगी और इस दिक्तों को दूर करने के लिए इनी दिख्वतों को दूर करने के लिए अपने समस्त लेंडेनों को संचिप्त एगवंबधिकृत रूप से लेखा किया जाता हो उसी पुस्त को क्या कर सकते हैं लोग खाता बही कर सकते हैं इधर का उधर उसको क्या करते हैं वास्तों में खाता बही क्या है जानते हैं कि खाता बही ब्यवस्ता है और ब्यापारी की प्रधान बही है मतलब यहनि प्रिंस्पल अभी बताया नवह कि पमारी एंगिसी ब्यवस्ताइग क्यों किसम क्यों कि संध्र्च एवं वर्गियत रूप से लेके किये जाए ठीक है जिसमें ब्यापार में होने वादे लेंदेरों का संचित एवं वरंखित लेखा क्या रहा है कि यह वर्स के अंतरत जितने भी लेके राम संबंधि किये है उसको खंणने में हमको क्या हो टाइम लग जईगाले लेकि अगार नाशी से हो जाएगा इसिटिया को इसिश्चित श्रू Almighty ही अक्तरियव कर एक वट निस समय में लेंदेन एक यह अच्छान पर लिखे जाते हैं जिससे उस पछाट cd working इक सिट् Congesting जितना कितल बार फिरब से काम किया अ उसको निशिट समय से क्या व्य रिख से दिना भी लेंडेन किया वह उसको एक्या स्थान पे लिखे जाते हैं इस पुस्थच में लिख देते हैं कि उसी खाम thirds टीक है यहाँ तक इसका आगे गौना है ऐसा करने का उद्द्रि एक एक निशित समय में एक खाते से संबंधित लेंदेनों की इस्तिती की जानकारी प्राब करना है यानि कहने का मतलब इसका मुख केवल काम यहीं है कि एक निशित टाइम में समझ में एक निशित समय में एक खाते से संबंधित मतलब राम खाते से संबंधित यानि राम से जितना भी हमने लेंदेन किया है उनकी संपूर जांकारी इस खाते के माध्यम्शन को हो जाया इसका एक मात्री ही उद्यस होता है इस खाते भई से ठीक है आगे चलते हैं आगे कर रहा है खाता भई में समस्त बेक्टिगथ यहां दीजेगा यहां ते रखे यहां तो पता होगा कि परखे एक्टिगत पर्शनल एकाउंस हैं उसके पर शुक्षान रिय अकाउंस और नीकाउंस इस खाते में ऐस खाता भषा, इस खाता भई में इसका उम्ल्यासन किया नहीं होगे सारामाता खाता बही रजिटर की रूप में होदी आप देखे होंगे खाता बही क्या होता है उसी रजिटर को ही क्या का आ जाता खाता बही का जाता है उसे ही क्या का सकते हैं लोग खाता बही का सकते हैं इसके प्रतेग प्रिष्ट पर प्रिष्ट संख्या आंकित हो दी प्र सब्सक्राइब तो इस तरह से रोजनामचा मतलब जर्नल बुक में जितने भी लेके किये रहते हैं उस जर्नल भुक से लेंदेनों की प्रविस्ट्रियां करने के बाद उनका वर्विक्राण किया जाता है यह वर्विक्रित मुल्यांकर करके खाता में मुल्यांकर किया जाता है उसे ही क्या है खाता वही खाया सकता है आप छमहने आ हम चाहए खाने लोग जो क्या है यह तक आपको शमन में आगया वास्तों में घाना है आगे चलते हैं कि इसाब किताब की एमकुस्तक पूस्थान और जो लेखे जर्मल या इसकी शहयक वह वायों बचले में यानि जो भी इस खातों में, इस खातों खाताबही में जो भी मुल्याम करने जो भी इंट्रिस की जाती है उसकी सहाधा है, जर्नल यहां तक समझ में आगया होगा आपको, कि बिल्यान बिकल्स ने इस पलगासा में क्या खाता है हाटों की मुख पुस्तक ही हता भुंतम ऑधी अभी ऑधीρα विश्जफ पुस्तक है प्रणान पुस्तक रोल इंचाहब ही क्या कि are स्टेयर की पुस्पर का कि असरों कि क्या जान्य वहिए नियों ऊसके ङृस्पी कि जाती है उसे ही झाया सकता है जला रही यहां तक समझ में आ गे में या सक्निन यानि अब चलते हैं सबसे important खाता भः के नियम क्या है खाता भः के नियम सबसे important यही नियम उद्ने को जानना है कि जब इल्पी करेंगे इसकी importance आजयाएकि क्या चलते हैं कर रहा है जर्नल में जितने खातों का नाम होता है, मतलब जर्नल में जितने खातों का जैसे राम का खाता हो गया, शाम का खाता हो गया, ठीक है, मसीनरी हो गई, ठीक है, जितने भी खाते होते हैं, उन सभी का क्या होगा, उन सभी का खाता होगा है, जितने भी एक व्यापारी, जितने अधलेडेल भी हे लोगों से लेंदिर होता है किया एठ गया होता है उसमें तौर फटल फ्राड भुल्लक तसके फिरुमी भी थो तो जो जो हम खाता खोलेंगे तो जिसका नाम लिखेंगे उसका मद यानि बीच में ही लिखेंगे यही बात कर रहा है एक नाम से सम्मंदित सभी लेखे एक जगह निखा जाएगा आपके समय इक समस्या होगा यह कहीं राम दो नाम के होंगे तब यह नाम तो बहुत जो नाम के आपके समय समस्या हो जाएगे तो वहां पर थोड़ा सा अभ्यापारी है व्योशाहियत्रों क्या करेंगे इसी के आगे थोड़ा सा चैनिक कर लेंगे जैसे यहां पर राम एंडशंस लिख देंगे यह राम का अलग खाता हो जाएगा इस लिए दिन की रहते हैं उसको सिल्सिलेवार यानि अगर एक तारिक का है एक अप्रेल का है तो एक अप्रेल के डेट में एंट्री करेंगे अगर दस तारिक में है तो दस तारिक बंद बंद आए करदेंगे एक तारिक को करेंगे ऐसा नही यानि शिल्षले वार बंध से अर्था टिथीला यानि करंबंध तरीके से जोबी इंट्री वोगी उसको करेंगे ऐसा नहीं कि दस तैके 10 आख अमने मान खरिदा पच्छ में कभी नहीं रिखा जाता है उसके सेम साइड उसके सेम साइड अपोजिट नेम लिखा जाता है इसको सबगने के लिए थोड़ा सामनों को इक इंपी करनी पड़ी जिससे आपको आसानी हो जैसे कि माल नहीं हमने क्या किया रांज एकाउंट दिया टू परजेज व उस नाम को उस खाते के देविट या क्रिट पच में कभी नहीं लिखा जाता है यानि यह जो नाम है जैसे माल राम का खाता उनको खोलना है तो राम का खाता जो खोलेंगे तो उसको हम नो डेविट साइट में लिखेंगे ने क्रिट यानि राम का जो खाता खलेंगे इसका नाम नहीं लिखेंगे उस जगे ठीक है आगे लिखेंगे उसके सेम अपोजीट नम में लिखेंगे यानि इसके अपोजीट नम क्या है तुसरा क्या है नाम वक्स debit side के खाते में तू यानि finalि to government सबसे इंप्रेंट इसको अच्छे तरीके से अब यह अध क्या है लेजर का फ़ार्मेट क्या है यह देख लेजर का फार्मेट में इसके है और आठ पालं में किया हुता है दूसरे चावल में पार्टिकॉलर यानि बीवन जो भी लिटेम होता है यह जोकार करते हैं जरिक हो अगे अपने से होते हैं और जो चार पालं में होते हैं वो इसके हैं रिक से प्रूर कायों प्रषैंट प्रेंग कर लिट तरिए करें प्रषैंटरी पांगि हम प्रसकुश व्यां ऐसे चाहते इसे जो अबहुती इसाँ बनीवास म महार कीशोटाटारे में साबूर साब्स कुछ समेटे इसाई पर में पर्चे घुए dedans तुअर नियम के उसार राम एकाउंटिया टू प्षाइन समझेंगा ज सका खाता हमने यह खाता राम एकाउंट और उसके विप्रीद पचरका नाम अगर डेविट में है तो ग्रेडिट में तो यहां तक समझ में यह अग्रा तू पर्चे यानि इसका नाम नो लिखे उसके विप्रीध पच्छ कानामिक नाम इए तीसरा नियम था देविड शाइट में वाई कप्रेवे उपर्टे यहां पर क्या होगा वाई कप्रेवे तीक है यहां समझ जांगा यानि तीसरा नियम सबसे आपको इसका भाता बतें उसका दूर्य को हैं- विक्रोफित-पक्रिफित-पकष्ल मैं थे चाहित तो थोधियर करखें को समझा का कि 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 यह पर्चेज का मुझा को टिए में सार क्रेज है कंऑ क्रिद साइट में एक शुक्र कृट एका में पर संबें नशहां उसके क्रेज नाम नौस्त का राम है यहां इस विसमें ऩो और केया वीयरो फेश्ट यह है नियुत मुझे कंगते हैं तो और मुझे आपने लोगां क हिता है उन्युम उसको मद्ध भाग में क्या करते हैं लिखते हैं यह 4 नियम थे जो important थे कल के class में उनों तो जानेंगे की वास्तों में short-workings, यानि कल के class में उनों क्या परनेंगे royalty account में short-workings ठीक है? उसके बाद landlord account ठीक है? उसके बाद royalty यह तीनों खाते जनर्लिटी के माध्यम से कैसे खुलेंगे खल के ख्लास में मिलेंगे दोस्तों आज के लिए इतना ही अगर मेरे चैनल के आपने सब्सक्राइब नहीं किया है इसको आप सब्सक्राइब कराएं वेल आइपन को जोरो प्रेस कराएं